धन्वंतरि कैसे बने देवता, क्या है पूरी कहानी, धनतेरस से क्या है उनका नाता। दीपावली के दो दिन पहले धनतेरस के दिन धन्वंतरि की पूजा तो की जाती है। कम लोग जानते हैं कि धन्वंतरि धन के देवता नहीं हैं। उन्हें अपने पहले जन्म में भी देवता के रूप में स्थान नहीं दिया गया था, इसके लिए उन्हें दूसरा जन्म लेना पड़ा था। ऐसा क्यों हुआ था और उनका धनतेरस से क्या नाता है, इसको लेकर भारतीय धर्म की पौराणिक कथाओं में धन्वंतरि की कथा क्या है। इस कथा को सुनने से न सिर्फ आपकी सभी इच्छाएं पूर्ण होती है, ध्यान रहे भक्तों, इस पवित्र कथा को बीच में छोड़ना अशुभ माना जाता है, इसीलिए इसे अंत तक सुने और अपनी श्रद्धा को प्रकट कर। हिंदू धर्म में दीपावली का पर्व एक दिन का त्योहार नहीं होता है, बल्कि इसके साथ कुछ और भी त्योहार जुड़े होते हैं। इनमें से एक धनतेरस है। यह दिन हिंदू कैलेंडर के अनुसार कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है और माना जाता है कि इस पर्व से दीपावली के उत्सव की शुरुआत होती है। जहां हिंदू धर्म और कथाओं में धन की देवी माता लक्ष्मी को माना जाता है, वहीं धन के देवता कुबेर कहे जाते हैं। ऐसे में धन्वंतरि का धनतेरस से क्या नाता है और उन्हें देवता की उपाधि कैसे मिली थी, इसकी एक रोचक पौराणिक कथा है। क्या है धन्वंतरि का धनतेरस से नाता? धन्वंतरि को भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है। पुराणों के अनुसार, हिंदू पंचांग के अनुसार भगवान विष्णु ने कार्तिक महीने के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धन्वंतरि के रूप में अवतार लिया था। इसीलिए इस दिन भगवान धन्वंतरि का धनतेरस के रूप में पूजन होता है। कहा जाता है कि धन्वंतरि समुद्र मंथन में अमृत कलश लेकर निकले थे। धन और समृद्धि से संबंध। धन्वंतरि के अमृत कलश लेकर प्रकट होने कारण ही उनका बर्तनों से गहरा नाता बताया है। इसीलिए धनतेरस पर बर्तन, विशेष तौर पर कलश खरीदना शुभ माना जाता है। यहाँ तक कि उनका अमृत कलश एक तरह से समृद्धि का प्रतीक है और धनतेरस के दिन सोने चांदी की वस्तुएं खरीदना भी शुभ माना जाता है। समुद्र मंथन से प्रकट होना पहला। लेकिन धन्वंतरि की कथा केवल समुद्र मंथन में से प्रकट होने तक ही सीमित नहीं है। पुराणों में उन्हें चिकित्सा का देवता माना गया है और यहाँ तक कि उन्हें देवताओं का चिकित्सक माना जाता है। धन्वंतरि के दो जन्मों का उल्लेख है। उनका सबसे पहले जन्म तो समुद्र मंथन से हुआ और वो भगवान विष्णु के प्रथम अंश माने जाते हैं। पहले जन्म में देवता नहीं माना गया।
समुद्र मंथन के दौरान जब धन्वंतरि हाथ में अमृत कलश लेकर बाहर आए तो उन्होंने भगवान विष्णु से पूछा था कि उनका इस लोक में क्या काम और स्थान है। इस पर भगवान विष्णु ने बताया कि अभी उन्हें धन्वंतरि प्रथम के नाम से जाना जाएगा। धन्वंतरि के आने से पहले ही यज्ञ का भाग तो देवताओं में बंट चुका था। ऐसे में देवताओं के बाद उत्पन्न होने के कारण उन्हें उस जन्म में देव नहीं माना गया। धन्वंतरि का दूसरा जन्म। भगवान विष्णु ने कहा था कि उनका अगला जन्म द्वापर होगा, जहां धन्वंतरि द्वितीय के नाम से जाने जाएंगे और उसी जन्म में उन्हें सभी सिद्धियां प्राप्त होंगी और तब वे देवता हो जाएंगे। उन्हें बताया गया कि उनकी तभी से पूजा भी होने लगेगी और वे आयुर्वेद के अष्टांग का विभाजन भी करेंगे। द्वापर युग में जब काशी के राजा धन्व ने पुत्र प्राप्ति के लिए कठोर तप किया, तब शिवजी ने उन्हें प्रसन्न होकर धन्वंतरि को उन्हें पुत्र के रूप में प्रदान किया। बताया जाता है कि इसी जन्म में धन्वंतरि ने ऋषि भारद्वाज से आयुर्वेद विद्या ग्रहण की और उसे अष्टांग में विभक्त कर अपने शिष्यों में बांटा। उन्होंने ने ही अमृतमय औषधियों की खोज की थी। इनके वंशज दिवोदास ने शल्य चिकित्सा का पहला विद्यालय स्थापित किया था, जिसके प्रधानाचार्य बनाया गया था। वैदिक काल में जो महत्व और स्थान अश्विनी को प्राप्त था, वही पौराणिक काल में धन्वंतरि को प्राप्त हुआ। जहां अश्विनी के हाथ में मधुकलश था, वहां धन्वंतरि को अमृत कलश मिला। भक्तों, सच्चे दिल से comment में लिखिए, हे धन्वंतरि भगवान, आप हमारे घर आइए और अपने आशीर्वाद से हमारी सारी गरीबी, सारी बीमारियों को दूर कीजिए। भगवान धन्वंतरि आपकी सारी परेशानियों को जरूर दूर करेंगे।